देश में दस महिने बाद फिर से आम चुनाओं होने का रहें 2019 में वापस मोदी सरकार सत्ता में आएगी या नहीं अगर आप कन्फूजड हैं तो थोड़ा ठहरिए हमारी ये रिपोर्ट शायद आपके इस कन्फूजन को दूर कर देगा जी हाँ, ब्लुम्बोग ने एक रिपोर्ट तयार की है जिसमें ये दावा किया गया है कि पियम मोदी 2019 नहीं, 2024 भी नहीं, बलकि 2029 तक देश के प्रधान मंतरी बने रहें ब्लुम्बोग ने पियम मोदी, रूसी राष्टपती व्लादी मिर पुतिन, अमेर्की राष्टपती डोनाल ट्रम्प, चीनी राष्टपती शी जिन पिंग, नौर्थ कोरियाई राष्टपती किम जौंग उन और सौधी अरब के किंग सहित लगभग सोलह देशों के नेताओं की राजिते कैरियर पर ये रिपोर्ट तयार की है, जिसमें पियम मोदी को जलवाई परिवर्तन, करीवी आतंकबाद और अन्य वैश्विक अस्तर की चुनोतियों से निपटने के लिए सबसे सक्षम नेता माना गया है रिपोर्ट में ये भी माना गया है कि पियम मोदी की लोगप्रता पहले से ज्यादा बढ़ी है देश और दुनिया के लोगों में उनके प्रती बेहत सकरादमक भाव है यही नहीं मोदी सरकार की ज्यादा तर नीतियां और योजनाएं काफी प्रभावी साबित हुई है इन सब के बीच रिपोर्ट में ये भी माना गया है कि पियम मोदी के सामने प्रतिद्वन्दी के तौर पर फिलहाल विपक्ष में कोई नीता नहीं है और यही वज़ा है कि दो हजार उन्तीस तक पियम मोदी देश के प्रधान मंतरी बने रह सकते हैं